उसमें स्टार्टिंग फेस करने वालों के लिए जो नया काम शुरू कर रहे हैं उनके लिए दिक्कत आती है। इसलिए सजेशन पर्सनली हमारी सजेशन ये है कि कंपनी का मोटर खरीदिए आप।
सबसे मेन पॉइंट
होता है जो मसाला पीसने का तरीका होता है, जो जानकारी होती है कि किस तरीके से धनिया को पीसा जाता है कि चिपके नहीं, या मिर्चे को किस तरीके से पीसा जाता है, कुटा मिर्चा कैसे निकाला जाता है, वो सारी। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित तिवारी और एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Amit business blog में। दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने इस मशीन के बारे में देखा, उसकी वर्किंग के बारे में आपको समझाया कि ये मशीन कैसे काम करती है और किस तरीके से इसका क्या वर्किंग होता है। आज इस मशीन के बारे में कुछ हम इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में डिस्कस करेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में बताना चाहेंगे, जिसमें कुछ पॉइंट जैसे कि ये मशीन कहाँ पे मिलेगी, इसमें कौन-कौन से मसाले पीस सकते हैं, कितने पावर की मशीन है। पिछली बार हमने बताया था थ्री प्लस फाइव दोनों एचपी का काम करेगा, वो कैसे काम करेगा और कितना बिजली का कंजप्शन है, मसाले की क्वालिटी इसमें कैसी हो सकती है, कितने की पड़ेगी, ट्रांसपोर्टेशन क्या पड़ेगा, मतलब एक पूरा सिस्टम जो है, पूरी जानकारी हम आपको देने की कोशिश करेंगे, बताने की कोशिश करेंगे। तो चलिए एक वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों
ये मशीन जो है, सबसे पहले जो हम आपको बात करें, ये जो हमने दिखाया था पिछली बार, इस मशीन को ब्लोअर पल्वराइज़र मशीन कहते हैं। इसकी कैपेसिटी की बात करें तो इस पर तीन और पाँच दोनों एचपी की मोटर लगा के काम कर सकते हैं। कहने का मतलब है कि एक मशीन से आप तीन एचपी का भी काम कर सकते हैं, पाँच एचपी का भी काम कर सकते हैं। अगर आपका बिल्कुल स्टार्टिंग फेज़ का बिजनेस है, आपका बिल्कुल शुरुआती बिजनेस है और आपको लगता है कि अभी हमारी उतनी ज़्यादा जो है मार्केट में खपत नहीं है, तो आप तीन एचपी की मोटर लगा के आप इसमें काम कर सकते हैं। और आपका जैसे थोड़ा सा काम बढ़ता है या आप शुरुआत में पाँच एचपी के लगाना चाहें तो मतलब कहने का ये है टोटल कि तीन और पाँच दोनों पे ये बेहतरीन तरीके से काम करेगा, बहुत बढ़िया तरीके से काम करेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अच्छा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी तो फिर तीन और पाँच का अंतर क्या है? तीन और पाँच में ये अंतर होता है कि तीन एचपी का लगाएंगे तो प्रोडक्शन थोड़ा सा कम देगा, पाँच एचपी की मशीन होगी वो तीन एचपी से ज़्यादा प्रोडक्शन देगा। प्रोडक्शन की चलिए बात कर लेते हैं। इस मशीन का प्रोडक्शन कैपेसिटी कितना है पर घंटे का अगर तीन एचपी की मोटर लगाते हैं तो। आ, अगर हम तीन एचपी की मोटर लगाते हैं और मटेरियल हमारा ड्राई है तो ये मान के चलिए कम से कम 25 से 30 किलो के आसपास, बिल्कुल एक्चुअल हम बता रहे हैं, हमें कोई वो दूसरी कंपनी जैसे नहीं कि 50 किलो माल पीसिए, 100 किलो माल पीसिए, बिल्कुल नहीं, 20 से 25 किलो का माल जो है तीन एचपी की मोटर पे इस पे बहुत आराम से पिसता है। और अगर पाँच एचपी की हम मोटर लगाते हैं इस पे तो हमारा वही जो है लगभग 10 किलो के आसपास, 25 से 30 किलो या 30 से 35 किलो के आसपास जो है कैपेसिटी हो जाती है पर घंटे की। एक घंटे में आप 25 से 30 किलो आ, और 30 से 35 किलो जैसी मोटर की कैपेसिटी लगाएंगे उस हिसाब से जो है आप आ, पीस सकते हैं। अगला पॉइंट आता है, इस मशीन के लिए फाउंडेशन की ज़रूरत होती है।
ऐसे कोई कंपलसरी नहीं है। अगर आप फाउंडेशन बनवाते हैं तो वो और अच्छी बात है, उससे क्या होगा, मशीन में वाइब्रेशन कम हो जाएगा, मशीन आपका जो है एकदम फिक्स रहेगा। लेकिन अगर आप फाउंडेशन नहीं बनवाते हैं, आप चाहते हैं कि अभी हम मशीन यहाँ पे लगाना चाहते हैं, कल की डेट में कहीं और लगाना पड़े, तो इसके नीचे एंटी वाइब्रेटिंग पैड आते हैं, वो मार्केट में अलग से मिलते हैं। आप उसमें चारों एंटी वाइब्रेटिंग पैड लगा देंगे तो वो बिना फाउंडेशन का भी आपका मशीन काम करेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगला पॉइंट जो आता है कि सर इस मसाले में, इस मशीन में कौन-कौन से मसाले पीस सकते हैं। कुछ लोगों ने कमेंट किया था कि हमारे पास ऑलरेडी मशीन है, उसमें मसाला चिपकता है, धनिया चिपकती है, उस चीज़ के बारे में थोड़ा सा बताइए। तो देखिए, इस मशीन से आप हल्दी, धनिया, मिर्चा, मसाला, कुल मिला के मसाले से रिलेटेड हर तरीके के आइटम जो है आप इसमें पीस सकते हैं। इसकी आ, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आ, जो चिपकने वाली बात आती है, चिपकता किसी भी मशीन में मटेरियल वहाँ पे है जब उसमें या तो मॉइस्चर कंटेंट ज़्यादा होगा या ऑयल कंटेंट ज़्यादा होगा। दो चीज़ें होती हैं। मसाले में ऑयल होता है, तेल होता है, जिसकी वजह से मसाला जो है उसकी जालियों में चिपकता है, या दूसरा मॉइस्चर ज़्यादा होगा तो उस कंडीशन में चिपकेगा। उसके कई तरीके होते हैं जिससे जो है इसके ऑयल कंटेंट को और मॉइस्चर कंटेंट को कम किया जाता है। वो जब आप मशीन लेंगे तो उस वक्त हम आपको बता देंगे किस तरीके से किया जाता है। अगला पॉइंट जो आता है कि क्या इस मशीन में हल्दी बारीक होती है या एक बार में होती है। पिछली बार भी हमने बताया था एक बार में हल्दी बिल्कुल नहीं होगी। अगर आप करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन उससे मोटर पे जोड़ पड़ेगा। हल्दी को दो बार में करिए, खटाई को दो बार में करिए। पहली बार में जो है आप उसको तोड़ लीजिए, तोड़ने के बाद दूसरी बार में आप उसको पीस लेंगे तो महीन हो जाएगी, बारीक हो जाएगी, कोई प्रॉब्लम उसमें नहीं आएगी। लेकिन अगर आप सोचें कि हम एक ही बार में उसको पीसें, एक ही बार में उसको करें, तो उससे क्या होता है, ये जो मोटर होती है ना, मोटर के आर्मेचर होते हैं, जो बाइंडिंग होती है उस पर लोड पड़ता है और लोड पड़ने से मोटर जल्दी जलती है और आपकी जालियाँ भी जो हैं वो जल्दी ख़राब होती हैं। तो कुल मिला के मेंटेनेंस ज़्यादा बढ़ जाएगा। आप उसको दो बार में पीसेंगे तो बहुत बेहतरीन क्वालिटी निकलेगी और जो आपका क्या बोलते हैं मशीन की लाइफ होगी वो भी आगे बढ़ती रहेगी। इसके अलावा जो अगला एक पॉइंट आता है कि इस मशीन की कॉस्टिंग क्या है, ये मशीन कहाँ पे मिलेगी, कैसे हम संपर्क कर सकते हैं। अच्छा, तो इस मशीन की कॉस्टिंग की बात करें हम तो ये मशीन विदाउट मोटर पच्चीस हज़ार प्लस जीएसटी की है। थ्री प्लस पाँच एच पी दोनों आप इस पर चला सकते हैं। विदाउट मोटर क्यों? कुछ लोग का मन में ये भी सवाल आ रहा होगा कि सर विदाउट मोटर क्यों दे रहे हैं, मोटर के साथ पूरा रेट बताइए। देखिए, मोटर के साथ इसलिए हम नहीं बताते हैं कि सपोज़ करिए ये मशीन आप जो है हमारे पास मिलेगी लखनऊ में और आपके नज़दीकी में जहाँ मिलती है आप उस तरीके, इस तरीके की मशीन लेके काम कर सकते हैं। हमारे पास ये मशीन मिलेगी लखनऊ में, आप लखनऊ में आके हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, स्क्रीन पे शो कर रहा होगा। इसमें बिना मोटर की हम मशीन इसलिए देते हैं कि सपोज़ करिए कोई बंदा आ, बिहार का है या कोई बंदा दिल्ली का है या हरियाणा का है, कहीं का भी है, और वहाँ पे क्या होता है कि मोटर में दिक्कत आती है। जब शुरुआती फेज़ में काम होता है, कई चीज़ें हमें जानकारी नहीं होती है, हम अचानक से इसमें डाल देते हैं या कोई चीज़ लोड होती है तो मोटर की दिक्कत आती है। तो हम सजेशन ये देते हैं कि आप कंपनी का मोटर यूज़ करिए। जितने भी कंपनी आते हैं, क्रॉम्पटन है, हैवेल्स है, जेके है या किर्लोस्कर है, मोटर की जो बढ़िया बढ़िया कंपनी है, आप उसमें से किसी भी कंपनी का मोटर यूज़ करिए। अपने नियर बाई में लोकल में लेके उसको, उसके बाद इसमें असेंबलिंग करवा लीजिए। करना कुछ नहीं होता है, आपका ये मोटर रहेगा, मोटर के ऊपर पुली और बेल्ट से बस हो जाएगा। आप जहाँ से मोटर लेंगे वो उसी के हिसाब से पुली दे देगा, क्योंकि इसमें ये जो शाफ्ट होती हैं, अगर इसको थोड़ा सा आप पास से दिखाइए तो ये जो शाफ्टें होती है ना, ये हर मोटर की अलग अलग होती है। जैसे इसमें इतनी पतली शाफ्ट है, किसी में ज़्यादा मोटी शाफ्ट होती है, किसी में पतली शाफ्ट होती है। तो ये पुली का जो काम होता है वो जहाँ से आप मोटर खरीदेंगे वो आपको इसकी मोटर और इसकी चाबी जो है वो वहीं पे दे देगा। इसलिए हम लोग मोटर सजेस्ट नहीं करते हैं कि कल की डेट में कोई बिहार का बंदा है और उसने मोटर लेके गया, मोटर के साथ हमने मशीन दी, तो मशीन के साथ जो हम मोटर देंगे तो उसकी गारंटी हम अपने लखनऊ में ही देंगे, लखनऊ में सारी सर्विस होगी। इसलिए आप मोटर वहीं से लोकल से ख़रीदें। लोकल से ख़रीदने के बाद अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो क्रॉम्पटन सर्विस सेंटर में आपका जो भी कंपनी का मोटर है, आप उस सर्विस सेंटर में ले जाके उसे बनवा सकते हैं, रिपेयर करवा सकते हैं और काम आपका कोई दिक्कत नहीं करेगा। ये जो इम्पोर्टेंट पॉइंट था जो कोई नहीं बताता है। अब देखिए, आपको एक बात और बता दें, कुछ लोग मार्केट में कई सारी कंपनियां हैं, कुछ लोग कहेंगे कि मोटर के साथ हमारी मशीन इतने की है। आप किसी से भी रेट लीजिए, बिना मोटर का रेट लीजिए। अगर किसी से आप पाँच एचपी का बिना मोटर का रेट लेंगे या तीन एचपी का बिना मोटर का रेट लेंगे तो उनके जो मोटर की कॉस्टिंग आएगी ना, वो मैक्सिमम छः से सात हज़ार रुपये में, छः से सात हज़ार रुपये, आठ हज़ार रुपये वो मोटर का रेट कम करेंगे। अब आप खुद सोचिए, कंपनी की मोटर जो है वो पंद्रह सोलह हज़ार की आती है और जो लोकल मोटर रहती है उसमें बाइंडिंग की वजह से जो है उसके रेट कम किए जाते हैं। बाइंडिंग करने का तरीका उसमें जो उसकी नंबर ऑफ़ कॉइल्स होती है उसको कम कर देते हैं, जिससे रेट कम हो जाता है। लोकल मोटर आठ हज़ार नौ हज़ार में मिल जाती है, लेकिन उसमें स्टार्टिंग फेस करने वालों के लिए जो नया काम शुरू कर रहे हैं उनके लिए दिक्कत आती है। इसलिए सजेशन, पर्सनली हमारी सजेशन ये है कि कंपनी का मोटर खरीदिए आप। अगला पॉइंट, ये मशीन कहाँ पे मिलेगी? ये मशीन पूरे इंडिया में हर जगह मिलती है, आप जहाँ से भी ख़रीदें, बिना मोटर की ख़रीदें। हमारे पास भी, हमने भी मैन्युफैक्चरिंग करवाना शुरू किया है, ताकि जैसे बहुत से लोगों को आ, वो रहता था कि सर हमें मशीन चाहिए या दिलवा दीजिए, आपका कांटेक्ट में हो, तो कांटेक्ट में तो कई सारे रहते हैं, लेकिन उसमें दिक्कत ये होती है कि जो आ, क्या बोलते हैं, एक ट्रस्ट वाली बात होती है, विश्वास वाली बात होती है, वो चीज़ हम नहीं कर पा रहे थे। तो हमने खुद की मैन्युफैक्चरिंग करवानी शुरू करवा दी है, अपना छोटा सा प्लांट लगवाया है जहाँ पे आपके जो भी हैं ये मशीन मैन्युफैक्चर होते हैं, तो आप ये डायरेक्ट हमसे ख़रीद सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर दिया हुआ है, जिसको आपके नज़दीकी में मिल रहा है तो आप अपने नज़दीकी में पहले प्रेफर करिए, अगर नहीं है या कोई समस्या आ रही है तो आप जो है हमसे मशीन खरीद सकते हैं। इसके साथ साथ हम आपको छः टाइप की जालियाँ देते हैं और जालियों के साथ में सबसे मेन पॉइंट होता है जो मसाला पीसने का तरीका होता है, जो जानकारी होती है कि किस तरीके से धनिया को पीसा जाता है कि चिपके नहीं, या मिर्चे को किस तरीके से पीसा जाता है, कुटा मिर्चा कैसे निकाला जाता है, वो सारी जानकारियाँ जो हैं इस मशीन के साथ देने में हम आपको बताने की कोशिश करते हैं, जो कि अन्य कोई नहीं बताएगा। तो ये कुछ छोटे मोटे पॉइंट थे जो हमने सोचा आपको बता दें, पिछली वीडियो में नहीं बता पाए थे, नहीं पूरी जानकारी दे पाए थे। तो ये सारे पॉइंट्स है, उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अन्य कोई भी आप जानकारी चाहते हैं, कुछ भी जानकारी चाहते हैं तो आप हमें दिए हुए नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। ऑफिशियल टाइम में आप कॉल कर सकते हैं seven double zero seven two six seven four zero six description में और स्क्रीन पे भी नंबर शो कर रहा होगा। कोई भी जानकारी चाहते हैं, अगर आप मशीन ले चुके हैं इसके साथ में आप कोई जानकारी चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। इसी तरीके की वीडियोस जो है हम अपने चैनल पे बनाते रहते हैं, दिखाते रहते हैं। उम्मीद है आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। इस जानकारी को अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा ताकि उन्हें भी जो है इस चीज़ के बारे में पता चले। अगर मसाला उद्योग चालू करना चाह रहे हैं तो उनके बारे में जानकारी मिलती रहे। फिर मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में किसी अन्य टॉपिक पे, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय सिया राम।